नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो के अंदर आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो के अंदर हम थ्रिप्स के लिए कॉम्बिनेशन तो बना ही रहे हैं, लेकिन थ्रिप्स के लिए दवाई मार रहे हैं तो उसके साथ कई सारे कार्य करना भी जरूरी होता है। मतलब एक तीर में कई निशाने बैठने ही चाहिए। और साथ ही साथ आपको ये झंझट रहता है कि भाई फ्लावरिंग में चलेगा नहीं चलेगा, किस स्टेज में चलेगा, ये झंझट आज के इस वीडियो में खत्म होगा, क्योंकि हम जो कॉम्बिनेशन आपको बताने वाले हैं वो कॉम्बिनेशन हर एक स्टेज में चलता है। फ्लावरिंग स्टेज में भी आप बेझिझक इसका इस्तेमाल करके इससे फायदा ही उठा सकते हो। और हाँ, इससे आपको जो फायदा मिलने वाला है वो आपको पहले समझना है कि भाई हम यहाँ पे आपको बताएंगे कि भाई किन किन चीजों के लिए कार्य करने वाला है। वो सभी चीजें आपकी फसल के अंदर अगर मैच होती है, जैसे हूबहू अगर दिखती है, तो समझ लेना ये कॉम्बिनेशन आप ही के लिए बनाया है, आप बेझिझक इसका इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन बिना लॉजिक जाने अगर सिर्फ स्क्रीनशॉट निकाल के अगर आप भाग जाओगे तो आपको कभी भी जिंदगी में भी आपको उस और उस कॉम्बिनेशन का जो भी लॉजिक है वो पता नहीं चलेगा और आप उसका अच्छी तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। तो पहले लॉजिक और फिर कॉम्बिनेशन। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक धमाकेदार लाइक से। थ्रिप्स के लिए दमदार कॉम्बिनेशन ये रहा। तो भाई सबसे पहले हमारा थ्रिप्स वाला जो कॉम्बिनेशन है तो वो थ्रिप्स के ऊपर तो काम करना ही चाहिए, ठीक है। सबसे पहले तो थ्रिप्स हमारा मेजर टारगेट रहेगा कि भाई थ्रिप्स हमारा कंट्रोल होना चाहिए, ठीक है। इसी के साथ साथ उस कॉम्बिनेशन में हम इलियो को भी कंट्रोल करने वाले हैं। जी हाँ, इलियो को भी हम यहाँ पे कंट्रोल करने वाले हैं। इसी के साथ साथ, जी हाँ, इसके साथ साथ हम एक कॉन्टेक्ट वाला फंजीसाइड लेंगे जो कि आपके डाउनी मिल्ड्यू मतलब कॉन्टेक्ट एक्शन में डाउनी और लेट ब्लाइट को भी कंट्रोल करता है। साथ ही साथ पत्ती रब करने का भी काम यहाँ पे वो करने वाला है, मतलब पत्ती भी रब हो जाएगी, थोड़ा बहुत जिंक भी उससे मिल जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। मतलब थोड़ा पत्ती रफ होगा तो यहाँ पे क्या होगा, थ्रिप्स का जो भी अटैक, भाई देखो थ्रिप्स कहाँ पे आता है, जो ऊपर वाली जो कोमल पत्तियां होती है, नाजुक पत्तियां होती, वहीं पे आपको थ्रिप्स दिखाई देता है। तो जितना कम नाजुकपन होगा आपके फसल के अंदर उतना ही ज्यादा आपका थ्रिप्स का कंट्रोल इफेक्टिवली होगा। ये बात आपको ध्यान में रखना है। इसी के साथ साथ हम इसके अंदर एक एनपीके का भी इस्तेमाल करने वाले हैं, एक पीजीआर का भी इस्तेमाल हम इसमें करने वाले हैं। जी हाँ, एक पीजीआर का भी इस्तेमाल करेंगे। और ये सब कर रहे हैं तो भाई एक थोड़ा सा कैल्शियम भी जाएगा हमारा, और साथ ही साथ पाउडरी मिल्ड्यू के ऊपर भी उससे काम होगा। तो अभी हम कौन से कॉम्बिनेशन की बात करने वाले हैं। और हाँ, हमने एक चीज बताया था कि भाई बेट टॉक्सिन, बेट टॉक्सिन मतलब लालच देकर बुलाओ और कीटों को खत्म कर दो, वो वाली चीज भी इसमें होने वाली है। तो बेट आ, जिंक भी होने वाला है। तो चले शुरुआत करते हैं, कौन सा वाला कॉम्बिनेशन है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम जो पहला टेक्निकल लेने वाले हैं वो लेने वाले हैं बीएसएफ कंपनी का एक्सपोनस। जी हाँ, बीएसएफ कंपनी का एक्सपोनस लेने वाले हैं। ब्रोफ्लेनाइड जो आपको किसी भी उधर प्रोडक्ट में अंदर मिलता है होगा तो आप उस कंपनी का भी ले सकते हो या फिर एक्सपोनस के नाम से भी खरीद सकते हैं। कंपनी का कोई कंपल्शन यहाँ पे नहीं है। तो ब्रोफ्लेनाइड आप किसी भी कंपनी का बेझिझक ले सकते हो। साथ ही साथ ब्रोफ्लेनाइड आपका किसके ऊपर काम करेगा, यानी कि एक्सपोनस आपका थ्रिप्स के ऊपर बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है। इसके रिजल्ट भी अच्छी तरीके से दिख रहे हैं। हालांकि अभी थ्रिप्स इतने स्ट्रांग हो गए कि पहले की तरह सौ टका एक ही स्प्रे में कंट्रोल नहीं होते, लेकिन इससे आपको 50% से ऊपर ही थ्रिप्स कंट्रोल होते हुए दिखाई देगा। अडल्ट को भी ये बहुत ही अच्छी तरीके से मारने की कोशिश करता है, लेकिन अडल्ट के अंदर ज्यादा स्ट्रांगनेस होने के कारण उसको गैसिंग एक्शन वाली दवाई की भी जरूरत पड़ती है, इसीलिए एक स्प्रे में इसका कंट्रोल होना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसी के साथ साथ यहाँ पे हम इलियो के लिए भी एक टेक्निकल इस्तेमाल करने वाले हैं जो कि थ्रिप्स के ऊपर भी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग एक्शन दिखाता है। तो यहाँ पे हम लेने वाले हैं प्रोक्लेम। तो प्रोक्लेम के अंदर क्या आता है भाई, इमामैक्टिन बेंजोएट। तो इमामैक्टिन बेंजोएट भी आप किसी भी कंपनी का बेझिझक ले सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। यहाँ पे डाउनी मिल्ड्यू, लेट ब्लाइट और रब करने के लिए और जिंक वाला जो हम बता रहे थे, ये हम बता रहे थे आपको कुमानेल के बारे में। कुमानेल एक झायरम है, सिजेंटा कंपनी का स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल है भाई, आ, लेकिन कई सारी दुकानों में सस्ता होने के कारण मिलता नहीं है, और जिस दुकान के अंदर कुमानेल मिलता है वो भाई अच्छा दुकानदार ही आप मान सकते हो। तो आपके एरिया में अगर कोई बोले ना कि कोई दुकानदार की भाई हमारे पास कुमानेल नहीं, भाई सिजेंटा के इतना ब्रांडेड दवाई आप नहीं रखते हो, मतलब ये सस्ता है इसलिए नहीं रखते, बाकी कोई कारण नहीं, बाकी सिजेंटा की सारी दवाइयाँ मिल जाती है। तो भाई कुमानेल की जगह आप जायरम लिक्विड फॉर्मुलेशन में किसी भी कंपनी का ले सकते हो। यहाँ पे आप कहोगे कि भाई सर जी इसमें जायरम आता है, तो जेड अठहत्तर के अंदर भी जायरम आता है, तो जेड अठहत्तर नहीं ले सकते क्या? तो भाई यहाँ पे जेड अठहत्तर अगर हम लेंगे तो भाई ड्रॉपिंग होगा, उसका क्या? तो ड्रॉपिंग भी ना हो और सस्ते में जुगाड़ बने, इसीलिए हम कुमानेल का यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी कुछ लोग कहेंगे भाई कुमानेल पे इतना ज्यादा क्यों बोला, भाई पूरे भारत में बहुत तकलीफ होता है, महाराष्ट्र में, नासिक में बहुत सारी जगहों पे मिल जाता है, लेकिन ऑल इंडिया में ये आ, मिलता नहीं है कुमानेल, तो ये तकलीफ है, बाकी कुछ नहीं, सस्ती वाली चीज है। तो एनपीके के अंदर हम कौन सा लें, तो भाई यहाँ पे आप बारह इकसठ, बावन चौंतीस या फिर तेरह चालीस तेरह का इस्तेमाल कर सकते हो, कोई भी एक उठा सकते हो। मैं यहाँ पे तेरह चालीस तेरह उठा रहा हूँ। एनपीके का हो गया। अभी पीजीआर के तौर पर किसका इस्तेमाल करें, आपको पता है हम सस्ते में बढ़िया वाला गरीबों की दवा वही इस्तेमाल करेंगे, जो कि महंगी वाली दवाइयों से भी बहुत ही शानदार रिजल्ट देते हैं। आपने इस्तेमाल नहीं किया है तो एक बार जरूर इस्तेमाल करके देखें। हम बात कर रहे हैं सिक्स बेंजिल एडेनाइन की, सिक्स बी ए की। सिक्स बी ए का भी आप इस्तेमाल कीजिए, आपके फ्लावरिंग को भी यहाँ पे सपोर्ट मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कैल्शियम और कैल्शियम, पाउडरी मिल्ड्यू और बेड टॉक्सिन के रूप में हम यहाँ पे क्या इस्तेमाल करने वाले हैं? हम इस्तेमाल करने वाले हैं गाय का दूध, मतलब गाय का भैंस का दूध चल जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे हम ये कॉम्बिनेशन इस्तेमाल करने वाले हैं। तो चलिए इसका डोज के बारे में जान लेते हैं। तो एक्सपोनस थ्रिप्स को अगर मारना है तो इसका डोज ज्यादा रखना पड़ेगा, तो इसीलिए यहाँ पे चौंतीस एम एल कंपनी का रिकमेंडेशन। प्रोक्लेम, प्रोक्लेम जो है वो उसका डोज रहेगा 100 ग्राम 200 लीटर पानी के लिए। कुमानेल 200 लीटर पानी के लिए 500 एम एल, ठीक है। तेरह चालीस तेरह दो सौ लीटर पानी के लिए 500 ग्राम, ठीक है। सिक्स बे 200 लीटर पानी के लिए 2 ग्राम, इसका सॉल्वेंट मिलता है, उस सॉल्वेंट के अंदर डिसॉल्व करके फिर इस्तेमाल करना है, ये बात ध्यान में रखना है। अगर सिक्स बे अवेलेबल नहीं है आपके पास तो गोदरेज का डबल सौ एम एल से भी आप इस्तेमाल कर सकते हो इस कॉम्बिनेशन के अंतर्गत। दूध कितना लेना है? दूध लेना है आपको 500 एम एल। तो इस तरीके से हमारा ये जो कॉम्बिनेशन है ये तैयार हो जाता है। ये कॉम्बिनेशन कार्य करता है आपके thrips, इलिया, डाउनी मिल्ड्यू, लेट ब्लाइट, पत्ती रब करने के लिए थोड़ा सा जिंक भी जाता है, एनपीके भी जा रहा है, हमारा पीजीआर भी जा रहा है, कैल्शियम भी जा रहा है, पाउडर मिल्ड्यू के ऊपर प्रिवेंटिव में कार्य भी हो रहा है, बेड टॉक्सिन भी है। तो इस तरीके से इसका जो पावर है कई गुना ज्यादा बढ़ जाता है और इसके रिजल्ट बहुत ही शानदार आते हैं। कई बार हमने इस्तेमाल किया है, फिर आपके सामने इसको लाया है। तो इस मेहनत के लिए एक दो हजार लाइक का प्यार आप जरूर बरसा देंगे, ऐसी मैं आशा करता हूँ। और स्क्रीनशॉट निकालना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट निकाल लीजिएगा। और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।